हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अब हम एनालिसिस करेंगे nifty 50 का। बैंक nifty की वीडियो चैनल पे अपलोड कर दी गई है, आप जाके देख सकते हैं। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ डिस्कशन होने वाला है nifty 50 का। nifty 50 में आज आपने कोई ट्रेड नहीं किया होगा, उम्मीद है, क्योंकि मार्केट काफी साइडवेज था और साइडवेज मार्केट को मैं आपको हमेशा कहता हूं आपको अवॉइड करना है, क्योंकि आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे भी प्रॉपर जो मार्केट का एट्थ को आप देखेंगे एक रेजिस्टेंस जोन दिखाई दिया, फिर मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया, 50 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया और फिर मार्केट ने फिर से इसका ब्रेकडाउन दे दिया और एक लगभग एक पूरी रेंज में बना रहा। यहाँ पे आप थोड़ा सा और नोटिस करेंगे, एक चीज और मैं आपको लेके चल के दिखाता हूँ। यहाँ पे अगर आप नोटिस करेंगे, ये जो सिनेरियो मार्केट ने दिखाया है, अगर यहाँ पे कुछ तरह का पैटर्न क्रिएट होके ब्रेकआउट मिलता है तो आपको एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। लगभग आप इतना यहाँ से लेके यहाँ तक, इतना ऊपर तक आप टारगेट लेके चल सकते हैं। चलो इस सिनेरियो को भी डिस्कस करते हैं, यहाँ पे कुछ डिस्कशन करते हैं। कल के दिन आपकी प्लानिंग क्या होनी चाहिए। जैसे कि मैं आपको नो ट्रेडिंग जोन भी समझाऊंगा। नो ट्रेडिंग जोन, एक तो इसके हाई का ब्रेकआउट रहेगा और एक इस वाले जोन तक जब तक मार्केट नीचे नहीं निकलता आपको ट्रेडिंग नहीं करनी चाहिए, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन यहाँ पे हम चार चीजें डिस्कस कर लेते हैं। अगर गैप अप का सिनेरियो बना तब क्या करना है, या फिर गैप डाउन का सिनेरियो बना तब क्या करना है, या फ्लैट ओपन होकर मार्केट ने पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया उस सिचुएशन पे क्या करना है, या फ्लैट ओपन होकर मार्केट ने नेगेटिव मोमेंटम दिखाया इस सिचुएशन पे क्या करना है। इन चीजों को समझने की कोशिश कीजिएगा। पहले मैं इसे थोड़ा सा आपको जिससे कि चार्ट क्लियर हो सके ये डिस्कशन करते हैं। यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं, मैं क्या कह रहा हूं कि जब तक इस जोन से बाहर नहीं निकल जाता तब तक आपको कोई भी ट्रेड नहीं करना है। अगर इससे ऊपर आपको गैप अप ओपनिंग मिल जाती है कहीं समवेयर यहां पे सेवंथ की डे हाई के पास, और अगर मार्केट ने इस गैप को फिल करने की कोशिश की तो ये आपके लिए सपोर्ट बन जाएगा। यानी कि सेवंथ का जो डे हाई है ये भी सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा और जो एट्थ का डे हाई है ये भी आपके लिए सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा, क्योंकि लगभग लगभग एक ही जोन में है। लेकिन अगर मार्केट ने इस गैप को फिल नहीं किया और यहीं पे ही गैप अप ओपन होके मार्केट ने एक बुलिश प्राइस एक्शन क्रिएट किया या रिटेस्ट करने आया और इसी लेवल पे सपोर्ट लेके बाउंस कर गया, तो यहां से आपको एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी। और 18,700 का जो जोन है मार्केट इसमें जाता हुआ दिखाई दे सकता है, क्योंकि यहां से भी हम एक रिजेक्शन ले चुके हैं मार्केट का पहले भी। खासली आप अगर आप फिफ्थ को देखेंगे, तीन बार रिजेक्शन दिया था सेम ही लेवल पे, तो ये आपके लिए मार्केट के लिए एक सप्लाई जोन हो सकता है, तो इस पे आपकी खास नजर रखनी चाहिए।
जब तक इसका ब्रेकआउट ना हो जाए, या तो आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते रहेंगे या फिर इसका ब्रेकआउट हो जाए तभी आप ट्रेड में बने रह सकते हैं। पर लेकिन बेहतर तरीका क्या होता है, ऐसे लेवल पे आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, भले ही इसका ब्रेकआउट मिल जाए और कोई प्राइस एक्शन क्रिएट होता है फिर से आप दोबारा से एंट्री बना सकते हैं। इन चीजों का आपको ध्यान रख के चलना है। लेकिन अगर फ्लैट ओपन होके मार्केट ने पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया, यानी कि मार्केट फ्लैट ओपन होता है, तब भी आपको इस जोन के ब्रेकआउट का तो इंतजार करना ही है, ये वाला जो जोन है, क्योंकि ये एक मजबूत रिजेक्शन की तरह मार्केट को आज रोके रखा और कल के दिन भी रोके रखा। पहले तो मार्केट इस जोन पे सपोर्ट लेता रहा, फिर जैसे इसका ब्रेकडाउन दिया मार्केट इसका ब्रेकआउट ही नहीं दे पाया, यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता रहा। तो फिर उस सिचुएशन पे मार्केट अप्रोच करता हुआ जो सेवंथ का डे हाई है इस जोन में जा सकता है। अगर इसका भी आपको ब्रेकआउट मिला फिर उसी सप्लाई जोन में मार्केट चला जाएगा जिसका मैंने आपके साथ डिस्कशन किया है। क्लियर है? अगर इसका भी ब्रेकआउट मिला फिर जो सेकंड का जो डे हाई है मार्केट इसे अप्रोच करने की कोशिश कर सकता है। यहाँ पे एक डिस्कशन और करेंगे। अगर आप देखेंगे दो दिन से मार्केट इस जोन में बना हुआ है, अगर कल भी इसी जोन में बना रहा तो आपको ट्रेडिंग नहीं करनी है, ट्रेडिंग को अवॉइड करना है। अब गैप डाउन का सिनेरियो डिस्कस करते हैं। अगर गैप डाउन होगा, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूं, ये एक मजबूत सपोर्ट जोन भी है, ये भी हमें पता है, ये भी आपको सिचुएशन दिखाई दे रही है। अगर गैप डाउन ओपन होता है मार्केट और वहां पे हमें पहली कैंडल को देखना है, फाइव मिनट की जो पहली कैंडल है, अगर उसके हाई का ब्रेकआउट मिला तो मार्केट कोशिश करेगा इस गैप को फिल करने की। अगर उस सिचुएशन पे आप बाइंग की साइड जाते भी हैं तो आपको यहीं पे ही रेजिस्टेंस जोन पे ही प्रॉफिट बुक करना है। क्लियर है? या फिर इसका तरीका क्या होता है, डिपेंडिंग ऑन गैप डाउन कितना है। अगर ज्यादा बड़ा गैप डाउन नहीं है तो इंतजार कीजिए, भले ही इसकी हाई का ब्रेकआउट भी मिल जाए। यहां पे देखिए, यहां पे क्या प्राइस एक्शन क्रिएट हो रहा है। अगर इसका ब्रेकआउट देके मार्केट रिटेस्ट करके प्राइस एक्शन क्रिएट करता है तो आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी। लेकिन अगर यहां पे रेजिस्टेंस की तरह ही एक्ट करके एक बियरिश साइन आपको यहां पे दिखाता है तो यहां से आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटीज मिलेगी। उस सिचुएशन में सीधा सीधा जो फाइव मिनट की कैंडल मिली है उसके लो तक मार्केट अप्रोच करने की कोशिश करेगा। अगर उसका भी ब्रेकडाउन मिल गया तो आपको और ज्यादा अपॉर्चुनिटीज मार्केट में देखने को मिल सकती है। क्लियर है? कोई कंफ्यूजन तो नहीं है ना यहाँ पे? अगर ब्रेकडाउन, अगर फ्लैट ओपन हो गया, नेगेटिव मोमेंटम दिखाया, उस सिचुएशन पे क्या करना है, मैं आगे सपोर्ट रेजिस्टेंस डिस्कस करूंगा प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग। चलो मैं आपको सीधा वहीं पे लेके चलता हूं। यहाँ पे डिस्कशन करेंगे, जो ऊपर की तरफ हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 18,675 पे नजर आ रहा है प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग। ये मैं आपके साथ लेवल डिस्कस ही कर चुका हूं। अगर इसका ब्रेकआउट मिलता है उसके बाद जो रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 700 के जोन पे आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे नीचे भी पहले भी आपको एक मजबूत रेजिस्टेंस दिखाई दे चुका है, तो इन दोनों रेजिस्टेंस पे आपकी खास नजर रहनी चाहिए। वहीं पे सपोर्ट की बात करें, सपोर्ट हमें दिखाई दे रहा है 18,550 पे, जहां पे आज का डे लो भी आपको इसी जोन के आसपास दिखाई दे रहा है। इवन सेवंथ का भी एक मजबूत सपोर्ट आप यहाँ पे मान सकते हैं कि मार्केट ने यहाँ पे एक मजबूत सपोर्ट दिखाया है। 29 को भी मार्केट इसी जोन में सपोर्ट लेके आपको एक बाउंस दिया था। इन चीजों पे आपकी नजर होनी चाहिए। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो 18,500 पे आपके लिए अगला सपोर्ट यहाँ पे बनने वाला है। चीजें क्लियर है, कोई कंफ्यूजन नहीं है ना यहाँ पे। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और डिस्कशन करते हैं नो ट्रेडिंग जोन का। हालांकि नो ट्रेडिंग जोन में आपको बता चुका हूं, लेकिन यहाँ पे लेवल अगर आप नोट करना चाहते हैं नोट कर सकते हैं 18,625 और नीचे की तरफ है 18,566। जब तक इस जोन में रहेगा ट्रेडिंग को अवॉइड करना है। ब्रेकआउट मिलता है, प्राइस ऊपर सस्टेन करता है तो बाइंग अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है। ब्रेकडाउन मिलता है, प्राइस नीचे सस्टेन करता है तो आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है। वहीं पे बात करें पिवट पॉइंट के अकॉर्डिंग हमें कहां कहां पे सपोर्ट रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। अगर nifty 50 में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम दिखाई देता है, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 18,638 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है, जो दूसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, दूसरा रेजिस्टेंस बताने से पहले मैं आपको बता दूं आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें सेकंड रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 18,671 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है, जो आपको तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 18,725 पे आपको यहाँ पे तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। वहीं बात करें nifty 50 में, अगर आपको देखने को मिला एक नेगेटिव मोमेंटम, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 18,585 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है, जो आपको दूसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है 18,532 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है, जो आपको तीसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है 18,499 पे आपको तीसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.